हईलो एवरीवन अस्ताम अलेकूम आज की मज़ेदार रेसीपी का नेम है बफलो विंग्स तो स्टार्ट करते हैं रेसीपी इसको बनाने के लिए हमें चाहिए चिकन विंग्स बीस उसमें हम डालेंगे garlic paste 1 teaspoon, काली मिच का powder 1 teaspoon, onion salt 1 teaspoon, onion salt नहीं है तो 1 teaspoon salt और 1 teaspoon onion powder डाल दें पैप्रिका powder 2 teaspoon, red मिच पाउडर 1 teaspoon, इन तमाम को हम mix कर लेंगे फिर हम इसे cover कर देंगे या आप इसे wrap कर देंगे और 2 घंटी के लिए marinate कर देंगे या कमस कम 1 घंटा marinate ज़रूर करें step number 2 है उसमें हम मैदा लेंगे 2 cup, black pepper powder 1 teaspoon, नमक 1 teaspoon, red मिच पाउडर 1 teaspoon और इसको भी हम mix कर लेंगे और अब हमने इसकी coating करनी है, यहाँ यह अच्छे तरीके से marinate हो चुका है, अब हम इसकी मैदे से coating करेंगे उसके बाद हमने ठंडा पानी यूज़ करना है, नॉर्मल या गरम पानी यूज़ नहीं करेंगे इसमें हम chicken wings को dip करेंगे, जिरफ 3 seconds के लिए इसकी marination पे कोई फरक नहीं पड़ेगा, हमने फिर इसको दुबारा से फिर मैदे में डाल देना है इससे यह होगा, इससे coating बहुत अच्छी होती है और फिर से हम मैदे से coating कर देंगे, और इससे dish out कर देंगे अब step number 4 है frying, oil गेरम होना चाहिए, हमने इससे 10 से 12 मिनट लो मीडियम फ्लेम पे पकाना है 3 मिनर्स के बाद हम इसको flip कर देंगे, फोरें ही आपने flip नहीं करना है और ना ही हमने frying pan में बहुत ज़्यादा wings एकदम डाल देने है, sections में आप इसको fry करें और फिर dish out कर ले, step number 5 में हमें चाहिए butter 4 तेबल स्पून, फिर हम लेंगे chili sauce half cup, vinegar 1 teaspoon, soy sauce 3 तेबल स्पून, फिर हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा नमक, red mirch powder 1 teaspoon, paprika 1 teaspoon, brown sugar कम डालनी है 2 teaspoon, water 1 cup, sugar आपने कम ही डालनी है, चाहे तो आप honey भी डाल सकते हैं, corn flour हमने बिल्कुल नहीं डालना, इसे naturally पकने देना है, 5 मिनिट पकाएंगे, medium flame पर और उसके बाद हम sauce डाल देंगे, wings पे बहुत गरम sauce, wings पे नहीं डालनी है, और बहुत gently इसको आपने mix करना है, यह sauce 20 wings के लिए ready की गई है, अगर आप करती ही डाल रहे है sauce तो आप बड़ा bowl यूज़ करें, बहु आपको बहुत मज़ा आएगा, वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया, अलाफिज